परिचाए विशाल अपने टूल किट में खास तरह का आउजार तलाश रहा है अचानक टेबल से स्टील की दो चाबियां गिर पड़ी चाबियां एक दूसरे पर गिरी और उनकी सतह पर खरूँच लग गई अरे विशाल क्या हुआ? ये कैसी आवास थी? कुछ नहीं पिता जी, कुछ चाबियां फर्ष पर गिर गई थी अच्छा बेटा पिता जी, क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? बिल्कुल बेटा पिता जी, जब ये चाबियां एक दूसरे से टकराईं तो उनकी लेप की परत इनसे हट गई ये कैसा लेप होता है पिता जी? ठीक है बेटा, मैं तुम्हें बताता हूँ ये लेप इलेक्ट्रो प्लेटिंग के द्वारा चड़ाया जाता है ये चाबियां स्टील की बनी होती है और इलेक्ट्रो प्लेटिंग प्रकरम द्वारा इन पर जिंक का लेब चढ़ाया जाता है इलेक्ट्रो प्लेटिंग की मदद से अभूशन, नेट बोल्ट, शाफ्ट और पाइपो जैसी पहुसी वस्तुएं हैं जिन पर दूसरी धातुओं का लेब चढ़ाया जाता है उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे वैद्यूत्रासाइन की व्याख्या करना वैद्यूत्रासाइनिक सेल को समझना लवन सेतु की विशेशताएं जानना वैद्यूत्रासाइनिक सेल का वर्लं करना एलेक्ट्रोड विभाव का वर्लन करना सेल के EMF की गरना करना मानक हाइट्रोजन एलेक्ट्रोड की व्याख्या करना नैंस्टर समीकरण की गरना करना गिब्ज उर्जा की गरना करना विद्ध अब घटन को वर्गी क्रित करना वैतित प्रदिरोध और सम्वाहकता की गरना करना सेल नियतांक की गरना करना कोल राउश नियम की व्याधिया करना परिभाषा रसायन विज्ञान की वो शाखा जिसमें वैतित उर्जा और रसायनी कूरिजा के संबंधों का अध्यन किया जाता है और एक से दूसरे स्वरूप में उर्जा का आंतरिक रूपांतरण होता है, उसे वैद्यूत रसायन कहते हैं वैद्यूत रसायन पर बड़े स्थर पर रसायनिक रूपांतरण और अध्योगिक प्रक्रम आधारित है उधारण, अभी क्रियाई धातूं का निश्कर्शन, धातूं का शुद्धी करण और धातूं की इलेक्ट्रो प्लेटिंग वैद्यूत रसायनिक सेल एक युक्ती जो रसायनिक उर्जा को वैद्यूत उर्जा में परिवर्टित करती है वो वैद्यूत रसायनिक सेल अथवा गेलवेनी सेल अथवा वोल्टिये सेल कहलाती है किसी वैतित रासायनिक सेल में प्रत्यक्ष तरीके से स्वाता प्रवर्तित अभिक्रिया होती है और स्वाता प्रवर्तित रासायनिक प्रकरम के दोरान विदित उर्जा की रूप में मुक्त उर्जा में कमिलाती है संदचना, जिंक की एक छड़ी को ZNSO4 केविलियन में और कॉपर की एक छड़ी को CUSO4 केविलियन में डुबोया जाता है और इसके लिए दो अलग-अलग भीकर लिये जाते हैं जिंक और कॉपर की छड़ियां इलेक्टरॉट की तरह काप करती हैं और उन्हें एक वोल्ट मीटर के माध्यम से संयोजकतार से जोड़ दिया जाता है दोनों वैदुद अबघटनी विलियन को लवन सेतु से जोड़ दिया जाता है ये काँच की उल्टी यू आकार की नली होती है जो कुछ विदुद अबघटन का गर्म सांद्र विलियन होता है वैदुद रासाइनिक सेल की क्रिया आकसी करण विलियन में जिंक की चड़ी का भार कम हो जाता है और जिंक ठोस विलियन में चला जाता है धातु जिंक के जलिये घोल में इस प्रकार विख्टित नहीं होता है अता ये जेड एन की खात दो धन आयन में रुपांतरित हो जाता है जिंक का जिंक आयन में आक्सी करण होता है नियुनि करण कौपर थोस की फिल्म कौपर जड़ पर निक्शेपित हो जाती है इसका अर्थि ये हुआ कि विलियन में वर्तमान CO2 धन आयन कौपर थोस में रूपान्तरिथ हो जाता है Cu दो धन आयन का कॉपर ठोस में निूनी करण होता है जिस परिपाटी में विद्धुद अब घटन पर आक्सी करण की क्रिया होती है वो एनोड कहलाता है और जब इलेक्टोड पर निूनी करण होता है तब वो कैथोड कहलाता है इस वेद्धुत रासानिक सेल में जिंक छड एनोड और कॉपर छड कैथोड है विद्धुत रासानिक सेल में अवलूकन वोल्ट मीटर एक तशमलव एक शुन्ने वोल्ट के पठन के साथ विचलन प्रदशित करता है जो संकेत देता है कि दो इलेक्ट्रोडों और पर्माणोरहिद्धारा के विभुवांतर हैं और कॉपर से जिंक छड की दिशा में परिपत पूरा करता है कुछ समय बाद कॉपर की एक फिल्म कॉपर छड पर निक्षे पित हो जाती है पता चलता है कि जिंक छड़ की वजन में कमी हो गई है लवन सेतू की विशेष्टाएं लवन सेतू परिपत पूरा होने पर धारा का प्रवाह करता है ये आयन के प्रवाह को अनुमती देता है लेकिन विलियन के प्रवाह को अनुमती नहीं देता लवन सेतु वेत्युत अबघट्ट विलियन की वेत्युत तठस्तता पुनरिस्थापित करता है। धारा के प्रवाह का अनुरक्षन करता है। किसी गेलवेनो मीटर सेल पर विद्रत रसाहिन सेल को निम्न धंग से प्रस्तुत किया जा सकता है। लवन सेल को दो उदगर रेखाओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इलेक्टोड और विद्रत अपखट के बीच कला सीमा को एकल उदगर रेखा द्वारा दर्शाया जाता है। लवन सेतु के वाम हस्त दिशा पर एनोड लिखा जाता है। इसे पहले आयन के संकेत के रूप में लिखा जाता है और उसके बाद धातु का संकेत लिखा जाता है। जो सामय अवस्था में होता है। इलेक्ट्रोड विभव किसी विलियन में धातु और इसके आयन के बीच विद्रत विभवांतर इलेक्ट्रोड विभव कहलाता है। जब किसी धातु के पत्तर को इसके अपने आयन के विलियन के संपर्क में लाय जाता है, तो तीन प्रक्रम के होने की संभावनाएं रहती है। धातु आयन, MN धन धातुई पत्तर के साथ तकराता है और बिना परिवर्तन के लाटाता है। पत्ती की सतह पर धातु का परमाणू N इलेक्ट्रोड गवा सकता है और MN धन आयन के रूप में विलियन में प्रवेश करता है। धातु आयन, MN धन धातु की पत्ती के साथ तकरा सकता है और N इलेक्ट्रोडों को राप्त करता है और धातु परमाणू में परिवर्तित हो जाता है। सेल का EMF कोई गैलवेनी सेल दो अर्थ सेलों से मिलकर बना होता है और इन सेलों में विभिन विभाव के इलेक्ट्रोड होते हैं। इलेक्ट्रोडों के विभाव के अंतर को विद्ध प्रवाहन बल के रूप में जाना जाता है। सेल के EMF की करना करने के स्टेप निम्न हैं। सेल का EMF बराबर कैथोड का न्यूनी करण विभाव, घटा एनोड का न्यूनी करण विभाव, E-cell बराबर E-कैथोड घटा E-anode, अथवा E-cell बराबर E-दायां घटा E-पायां. हाइटोजन इलेक्टोड का मानक, S-H-E, इस पर प्लेटिनम ब्लैक के साथ प्लेटिनम इलेक्टोड की परत चड़ी रहती है. प्लेटिनम इलेक्टोड एक M सांदरन के H धन आयन के घोल में डूबा रहता है. एक परमानों के दबाओं में शुद्ध हाइटोजन गैस से 298 केल्विन ताप पर पुल्बुला कराया जाता है. प्लेटिनम इलेक्टोड निश्क्रिय रहता है. आदे अभिक्रिया इसकी सतह पर होती है और जिसके द्वारा इलेक्टोड का आवगमन होता रहता है. हाइटोजन इलेक्टोड एनोड अथवा कैथोड की तरह काम करता है जो दूसरे इलेक्टोड पर निर्भर करता है जिससे वो जुड़ा होता है. यदि SHE एक एनोड की तरह काम करता है तो इस पर आक्सी करण की क्रिया होती है. एनोड अर्थ सेल को प्रदशित करता है यदि SHE एक कैथोड की तरह काम करता है तो इस पर नियूनी करण की क्रिया होती है कैथोड अर्थ सेल को प्रदशित करता है मानक हाइडोजन इलेक्टोड का इलेक्टोड विभव शूनी की तरह लिया जाता है वेदृत रसायन श्रिंखला हाइडरोजन इलेक्टोड का मानक इलेक्टोड विभव शूने रखकर इलेक्टोड की बड़ी संख्या के मानक इलेक्टोड विभव का निर्धारन किया जाता है। जब विभिन प्रकार के इलेक्टोडों को बढ़ते हत्वा घर्टे क्रम में सजाया जाता है तो उनके मानक इलेक्टोड विभव का मान एक श्रिंखला में प्राप्त करते हैं जिसे वेदृत रसायन श्रिंखला कहा जाता है। नैंसर्ट समीकरन नैंसर्ट समीकरन विद्ध अब घटन सांद्रता और इसके इलेक्टोड विभव के बीच के संबंद को दर्शाता है। इलेक्टोड अभिक्रिया को न्यूनी करण अभिक्रिया के रूप में लिखा जा सकता है। इस अभिक्रिया के लिए नैंसर्ट समीकरन होगा। इस अभिक्रिया के रूप मान रखने से हम पाते हैं। टी बराबर केल्विन स्केल पर ताप मान। एफ बराबर एक फेराडे। आर बराबर गैस नियतांग। 298 केल्विन पर उपर के समीकरन में आर, टी और एफ का मान रखने पर हम पाते हैं। इबराबर इशुन्ने घटा शुन्ने दशमलव शुन्ने पांच नौ एक बटा एन गुणा एम बटा एम की घात एन धन। शुद्ध ठोस और तरल के लिए इकाई के रूप में मोलर सांद्रता को लिया गया है। अब उपर का समीकरन हो जाता है। इबराबर इशुन्ने घटा शुन्ने दशमलव शुन्ने पांच नौ एक बटा एन गुणा लौक एक बटा एम की घात एन धन। नेंसर्ट समीकरन और सेल का एम एफ अमानक अवस्था में इलेक्टोर से संरचित सेल का एम एफ होगा। इसल पराबर इशुन्ने सेल घटा दो दशमलव तीन शुन्ने तीन आडी बटा एन एफ गुणा लौक क्यू। 298 केल्विन पर ये समीकरन हुआ। इसल बराबर इशुन्ने सेल घटा शुन्ने तशमलव शुन्ने पांच नौ एक पटा एन गुणा लौक क्यू। यहां इशुन्ने सेल बराबर मानक सेल विभाव। N बराबर सेल अभिकरिया के रासाइनिक समीकरन को संतुलित करने में शामिल इलेक्ट्रोनों की संख्या। Q बराबर सेल अभिकरिया के लिए संतुलित समीकरन से प्राप्त अभिकरिया का अनुपात। मान लिया जाए कि सेल अभिकरिया है। A A जमा BB देता है, CC जमा DD. अभी क्रिया अनुपात का मान दिया गया है, Q बड़ाबस C घातांक, C गुणा D घातांक, D विभाजित A घातांक A गुणा B घातांक B. सेल का E में दिया हुआ है, E 0 सेल घटा 0.591 बटा N गुणा लॉक C घातांक C गुणा D घातांक D विभाजित A घातांक A गुणा B घातांक B. नैंसर्ट समीकरण और साम में स्थिरांग एनोड और कैथोड का विभवांतर जब तक रहता है, वैदुदरा साइनिक सेल काम करता है. जब सेल काम करता है और इसकी अभिक्रिया होती रहती है, कैथोड पर विद्द अबघटन की सांद्रता घटती है, कारण की एलेक्टोड पर आयनों का जमा हो जाना, और उसी दोरान एनोड पर विद्द अबघटन की सांद्रता में पृत्धी होती है, कारण विलियन में ध एनोड का बढ़ता है। सेल अभी क्रिया के लिए साम में स्थिरांग को इस प्रकार प्राप्त किया जा सकता है। वैतुत रासाइनिक सेल और गिब्ज उर्जा गेल्वनी सेल द्वारा किया हुआ उत्क्रम्न ये कारे गिब्ज उर्जा में कमी के बराबर होता है। यदि सेल का EMF E है और NF उससे होकर गुजरने वाला आवेश है और डेल्टा आरजी अभी क्रिया की किब्ज उर्जा है तो दिया हुआ है डेल्टा आरजी पराबर गटा NF E सेल यदि सभी अभीकर्मी वर्गों की सांद्रता समान है तो E सेल बराबर E सेल डेल्टा आरजी बराबर गटा NF E सेल ई-शून्ने-सेल के मांनकी करना करने पर, हमें Δ RG-शून्ने-अभिक्रिया की मानग Givs-Urja का मान प्राप्त होता है अभिक्रिया की मानग Givs-Urja और साम्मेस्थिरांक निम्न समीकरन से सम्मंदित है Δ RG-शून्ने बराबर घटा RT प्राक्रितिकलोग के जिन पदार्तों से होकर विद्धित प्रवा होता है वे चालक कहलाते हैं। जिन पदार्तों के जलिये विलियन से होकर विद्धित प्रवा होता है और उसी दोरान रसायनिक अबखटन होता है। विद्धित अबखट्य का वरकी करण आइनी करण के प्रसार की कारण विद्धित अबखट्यों को दो श्रिणियों में बाठा गया है। प्रवल विद्धित अबखट्य और दुर्वल विद्धित अबखट्य ये अपने जलिये विलियन में पूरी तरह आइनित होते हैं। उधारण के लिए HCl, NaOH और KCl दुर्वल विद्धित अबखट्य वे जलिये विलियन में आइनित होते हैं और इनके आइनन के निम्न अंश होते हैं। बिना अलग किये हुए अड़ूँं के साथ इनके जलिये विलियन सामय अवस्था में आइन से युक्त होते हैं। संगठित होता है। उधारण के लिए NH4OH और CH3COOH विद्ध अबखट्य विलियन की वेत्युति चालकता निम्न कारकों पर निर्भर करती है। अंतर आइनन आकर्शन यह विलियन में विद्ध अबखट्य के आइनों के बीच आकर्शक अंता क्रिया है। अंतर आइनन आकर्शन अधिक होने पर विचरण की स्वातंत्रता कम होती है और वेत्ध चालकता कम होती है। आयनों का विलायक योजनन यानी Salvation, ये विद्ध अबघट अणों विलायक के आयनों के बीच आकरशक अंताक्रिया है विले विलायक अंताक्रिया अधिकोने पर विलायक योजनन में अधिक्ग विस्तार होता है और विलियन की वैदुत चालकता कम होती है विलाइक की शानता ये कारक विलाइक अणों के बीच आकर्शक अंताकरिया पर निर्भर करता है विले विलाइक अंताकरिया अधिक होने पर शानता अधिक होगी और वैद्धुद चालकता कम होगी तापमान विद्द अब घटे विलियन का तापमान बढ़ने पर आयनों की गजिज ओर्जा भी पढ़ जाती है परिणाम सरूप विद्द अब घटनी विलियनों का विद्द चालक गत्व पढ़ जाता है वेदुद प्रतिरोध प्रतेक चालक पदार्थ में विदुद प्रभा में अवरोध उत्पन होता है जिसे प्रतिरोध कहते हैं ओम का नियम इस नियम के अनुसार किसी संबूँ चालक का विभुवांतर इससे होकर गुजरने वाली धारा के सीधा समानुपाती होता है वी पराबर आई आर अथवा वी बटा आई पराबर आर चालक से होकर प्रभाहित होने वाली धारा के विभुवांतर का अनुपात अचर रहता है और ये चालक का प्रतिरोध कहलाता है इसकी एकाई ओम है प्रतिरोधकता एक सेंटिमीटर लंबाई के चालक के साथ एक वर्ग सेंटिमीटर के अनुप्रस्त काट के क्षित्रफल द्वारा उत्पन प्रतिरोध के रूप में इसकी व्याक्या की जाती है किसी चालक का प्रतिरोध उस चालक की लंबाई का सीधा समानुपाती और उसके अनुपरस्त काट के क्षेत्र फल का व्यूत क्रमनुपाती होता है R बराबर ρो L विभाजित A जहां रो विशिष्ट प्रतिरोध हथवा प्रतिरोध हकता के रूप में जाना जाता है व्यूत चालक कत्व किसी चालक से होकर गुजरने वाली विद्ध धारा का सहज माब चालक कत्व है प्रतिरोध के व्यूत क्रमनुपाती के रूप में इसका वर्ण किया जाता है इसे G द्वारा दर्शाया जाता है G बराबर एक बटा R चालक कत्व की इकाई MHO है जालक ता ये प्रतिरोधक्ता का व्यूत क्रमनुपाती होती है इसे चालक के एक घन सेंटिमीटर के चालक कत्व के रूप में समझा जा सकता है इसे कप्पा द्वारा सूचित किया जाता है K बराबर L बटा R A चालक्ता की काई MHO सेंटिमीटर व्योतक्रम है वैदुद अब घट्टे विलियन की मोलर चालक्ता किसी विलियन का चालकत्व मोलर चालक्ता है जिसमें एक ग्राम अणू अथवा वैदुद अब घट्टे का एक मोल इस प्रकार होता है कि पूरे विलियन को एक सेंटिमीटर के फासले पर दो इलेक्ट्रोडों के बीच रखा जाता है इसे लेम्डा एम दौरा निर्देशित किया जाता है किसी विलियन के वी सेंटिमीटर घन के लिए एक मोल वैदुद अब घट्टे विलियन को एक सेंटिमीटर फासले पर दो बड़े इलेक्ट्रोडों के बीच रखा जाता है इस तरह चालक्ता और मोलर चालक्ता के बीच के सम्मन्द को इस प्रकार दर्चाया जा सकता है लेम्डा एम बराबर कप्पा और आयतन का गुणन फल मोलर चालक्ता के उधारण व्यास एक सेंटिमीटर लंबाई पचास सेंटिमीटर के किसी स्थम्म का वैदुत प्रतिरोध 0.05 मोल प्रति लीटर एन ए ओ एच विलियन में 5.5 कुणा 10 पर घातांक 3 ओम है तो प्रतिरोधक्ता चालक्ता और मोलर चालक्ता ग्याद करें अब हम हल करते हैं यहाँ दिये हुए मान है आर बराबर 5.5 गुणा 10 घातांक 3 ओम सी बराबर 0.05 मोल प्रति लीटर आर बराबर 0.5 सेंटिमीटर एल बराबर 50 सेंटिमीटर हम जानते हैं कि क्षित्रफल बराबर पाई आर वर्ग बान रखने पर हम पाते हैं चेत्र बराबर 0.785 वर्ग सेंटिमीटर हम जानते हैं कि आर बराबर रो एल बटा ए मान रखने पर हम पाते हैं प्रतिरोधक्ता पराबर 87.15 Ohm सेंटिमीटर हम जानते हैं कि चालक्ता प्रतिरोधत्व का व्यूत क्रमनुपाती होता है मान डखने पर हम पाते हैं चालक्ता पराबर 0.01148 सीमेन सेंटिमीटर व्यूत क्रम हम जानते हैं कि मोलर चालक्ता पराबर कप्पा गुणा 1000 विभाज सी मान रखने पर हम पाते हैं मोलर चालक्ता पराबर 239.6 सीमेन वर्ग सेंटिमीटर मोल व्यूत क्रम वैदुत चालक्ता के मापन वैदुत अबघटनी विलियन का प्रतिरोध वीट स्टोन ब्रिज पद्धती से मापा जाता है वैदुत अबघट विलियन युक्त चालक्ता सेल के एक सिरे को वीट स्टोन ब्रिज से जुड़ा जाता है इसमें 1500 से 3000 चक्रिय वृत्ती परास की प्रत्यवर्ती वित्त धारा प्रवाहित की जाती है। यहां दिश्ट धारा का उप्योग नहीं होता है क्योंकि इसका कारण वेत्त अपघटन है और धुरुवन प्रभाव की कारण लेक्टोड के नस्तीक वेत्त अपघणी विलियन मे परिवर्तन है। प्रतिरोध आर एक, आर तीन और आर चार को इस प्रकार वेवस्थित किया जाता है कि एक रिक्त बिंदु प्राप्त होता है। रिक्त बिंदु को संसूचक पी द्वारा निर्देशित किया जाता है। रिक्त बिंदु पर आर एक बटा आर दो बराबर आ आर एक गुणा आर चार विभाजित आर तीन। वैदुत अब घटनी विलियन के प्रतिरोध आर एक आर तीन आर चार के मान प्राप्त कर हम आर दो की गणना करते हैं। आर दो का व्युत क्रमणुपाती विलियन का चहलक कत्व देता है। सेल नियतांक सेल नियतांक बराबर होता है चालकता बटा चालकत्व के। इसे जी एस्टेरिस के द्वारा प्रदशित किया जाता है। इसकी व्याक्या एक आई सेंटिमीटर व्युत करम के रूप में की जाती है। जिस मानक विलियन की चालकता ग्यात होती है, चालकत्व के माप द्वारा उसके सेल नियतांक का मान प्राप्त करना आसान हो जाता है। इस उद्देश के लिए KCL के मानक सेल का उप्योग होता है। विभिन सांद्रता और तापमानों में जिसकी चालकता ग्याथ होती है, सेल नियतांक बराबर 0.12886 बटा एक्स। एक बार सेल नियतांक ग्याथ हो जाने पर वैदुद अबखटनी विलियन के चालकत्व अथवा प्रतिरोध से चालकता की गणना की जा सकती है। सांद्रण के साथ चालकता एवं मोलर चालकता में परिवर्तन वैदुद अबखट के एक सेंटिमीटर घन के चालकत्व को चालकता की तरह समझा जा सकता है। तनुता में व्रिधी के साथ एक सेंटिमीटर घन में आयनों की संख्या में विलियन कम होता है। वैदुत अब घट्टे विलियन की चालकता भी तनुता बढ़ने के साथ घट्टी है। सांदरण के साथ मोलर्ता में परिवर्तन। समान सांदरण के लिए कठोर वैदुत अपखट लेम्डा M के मान दुर्बल वैदुत अपखट की तुल्ना में अधिक होता है। तनुता के साथ वैदुत अपखट की मोलर चालकता पड़ती है। दुर्बल वैदूत अपखट्टी के तुल्ना में कठोर वैदूत अपखट्टी के लिए लेम्डा M की सापेक्षिवरिद्धी का मान अपेक्षाक्रित कम होदा है. सांद्रण के साथ मोलडचा लगता की ग्राफिये प्रस्तुती KCL कठोर वैदूत अपखट्टे और CH3COOH दुर्बल वैदूत अपखट्टे हैं. एक ग्राफिये प्रस्तुती करण सांद्रण के साथ मोलडचा लगता के परिवर्तन को दर्शाता है. कठोर वैदूत अपखट्ट में जब सांद्रण शून्य होता है, मोलडचा लगता एक निश्चित मान प्राफ्ट करता है, जो सीमित मोलडचा लगता के रूप में जाना जाता है. इस मान को लेमड़ा शून्य M से दर्शाया जाता है. एसेटिक अमले की तरह निर्बल वैदूत अपखट्ट के मामले में सीमित मान प्राप्थ हो, इसके लिए कोई संकेत नहीं मिलता है, क्यूंकि जब सांद्रण शून्य हो जाता है, तो ग्राफ लगभग वाई अक्ष के समरंदर हो जाता है. कोल राउश का नियम कोल राउश के नियम के नुसार किसी असीम तनुता में जब वैदूत अपखट्टे पूरी तरह अलग हो जाता है, तो वैदूत अपखट्ट के लिए प्रतेक आयन निश्चित योगदान देता है, विपरित प्रकृति के अन्ने आयन के साथ जड़ा होता है. असीम तनुता पर किसी वैदूत अपखट्ट की मोलड चालगता को इसके अलग आयनों के योगदानों के योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, हमें लगता है लेमडा नौट धनात्मक और लेमडा नौट रनात्मक, धनायन एवं रनायन की सीमान्त मोलड चालगता क प्रदशित करता है। कोल राउश नियम के अनुप्रयोग। सारांश विद्ध उर्चा में परिवर्तित करती है। वो वैदुतरा सैनिक सेल अथवा गेलवेनी सेल अथवा वोल्टिये सेल कहलाती है। एलेक्ट्रोड जिस पर आक्सी करण की क्रिया होती है, उसे एनोड और जिस पर निवनी करण की क्रिया होती है, उसे कैथोड कहते हैं। लवन सेतु परिपत को पूरा करने के लिए धारा के प्रवा को गुजरने की अनुपती देता है। ये आयन को प्रवा की अनुमती देता है, लेकिन विलियन के प्रवा को अनुमती नहीं देता है. किसी विलियन में धातू और इसके आयनों के बीच वेद्युत विभवांतर को स्थापित करने को इलेक्ट्रोड विभाव कहते हैं. किसी विलियन का चालकत्व मोलर चालकता है, जिसमें एक ग्राम अनुम अथवा वेद्युत अबघट्ट का एक मोल इस प्रकार होता है कि पूरे विलियन को एक सेंटिमीटर के फासले पर दो इलेक्ट्रोडों के बीच रखा जाता है. कोल राउश के नियम के नुसार किसी असीम तनुता में जब वेद्युत अबघट्टे पूरी तरह अलग हो जाता है, तो वेद्युत अबघट्ट के लिए प्रतेक आयन निश्चित योग दान देता है. विप्रेत प्रकृती के अन्य आयन के साथ जुड़ा होता है.